हलो फ्रेंज वेल्कम बैक टू माई चैनल अनवेशास क्रियेटिविटी और आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी यह वुड़न पीस जो मैंने आपके साथ में शेयर किये थे जहां से लेकर के आई थी मैं उसे आज मैं एक डियाइवाई बनाओंगी बालकोनी डेकोरेशन के लिए और वो मैंने ऑनलाइन चेक किया था काफी महंगा था मतलब आप मानेंगे 900 सम्थिंग था 700 था कि 900 था यह मुझे याद नहीं मैं वीडियो की लास्ट में उसकी पिक्चर भी शेयर करूंगी जो डियाइवाई मैंने ऑनलाइन चेक किया था तो वो मैं आज खुद क कर रही हूं और बालकेनी में लगा सकते हैं आप अपने घर में लगा सकते हैं कहीं पर भी लगा सकते हैं बहुत ही खुबशूरत लगेगा और बनाना भी उतना ही सूपर एजी है तो क्या बना रही हूं चलिए शुरू करते हैं तो मैंने लिया है इस टाइप का बुड़न पीस ये देखे इतना चोड़ा है और आप अपने हिसाब से ले सकते हैं आपको जितना लंबा छोटा जैसा भी रखना है और एक बुड़न पीस ये लिया है मैंने तो ये छोटा वाला बुड़न पीस जो है इसकी थिकनेस भी आपने देख ली है इतना है और ये 4 by 6 का है 4 ये वाला जो है यह मैं आपको दिखा देती हूँ यह 6 x 13 का है इसके भी मैंने 2 पीस लिए है यह देखिए आप इस टाइप से मैंने 6 x 13 के 2 पीस लिए है और 4 x 6 के 2 पीस लिए है तो अभी मैं क्या कर रही हूँ इन पीसे को तो मैं रख दूंगी अलग और इन पीसे में मैं लगा कि यहां पर सेंटर में इस तरीके से मैं इस को क Wow यह देखे मैंने आप अपने कोडिंग कर सकते हैं यहां पर सेंटर में भी कर सकते हैं मैंने थोड़ा थोड़ा जगा छोड़ करके किया है और अब मैं इस वुड़न पीस के उपर इस पोर्शन को इस तरीके से नीचे रखते हुए यहां पर इस तरीके से करते हुए नेल लग लग बग 2 इंच का पोर्शन चोड़ूंगी और यहां पर मैं नेल की हल्प से इसको फिक्स कर दूंगी आप चाहे तो कोई भी हॉट ग्लू गन का भी यूज कर सकते हैं चाहे तो कोई भी अधैसिव ले सकते हैं इसे की यह ठुक जाए पर अच्छे से स्टिक हो जाए बट मै मैं कीली से नेल से लगा रही हूँ कर दोनों में यहां पर इस तरीके से नेल लगा दिये हैं इस वाले में भी लगा दिया है और इस वाले में भी लगा दिया है सो अब आपको आइडिया हो गया होगा कि मैं क्या बना रही हूँ तो यह मैं बना रही हूँ वाल शेल्फ और यह कुछ इस तरीके से बन करके रेडी हुई है यह बन गई है लेकिन इसमें पीछे आप हैंक करने के लिए यहां पर एक हुक्स वगरा भी आते हैं मार्किट मे इजिली अवैलेबल है तो हुक्स लगाई जाते हैं तो यहां पर नेल की हेल्फ से एक और एक यहां और एक यहां दो हुक्स भी आप लगा सकते हैं अगर यहां पर नेल लगा दूँ और दोनों के बीच में मैं यहां पर कोई भी गोल्डन थ्रेड वगरा लगा दूँ तो यह हैंग होने का अरेंजमेंट इसका हो जाएगा लेकिन मैंने ढूंडा मुझे इस ट्रैप के दो हुक्स मिले हैं जो की मेरे काम के तो नहीं है लेकिन मैं इसको काम का बना लूँगी मैं क्या करती हूँ इनको फ्लैट कर लेती हूँ तो मैंने इनको फ्लेट कर लिया है और अब मैं इसको लगा दूगी यहां पर नेल की लिए और दूसरा पोर्षन हैंक करने के लिए हो जाएगा तो दोनों में मैंने यह पीछे इस तरीके से हुकस लगा दिये हैं और आप देख सकते हैं यह पूरी pray 일반 ac constructive हो गये है Usually एक्राइलिक कलर भी ले सकते हैं अपने मन पसंद कलर यूज कर सकते हैं रैड ब्राउन ब्लैक यलो ग्रीन वगरा जो भी आपको पसंद है बट मैं इसको थोड़ा बुड़न टच देना चाहरी हूं तो इसलिए मैं और सस्ता भी है और इजी भी है अवैलेबल तो मैं ले रह रैड से भी बना सकते हैं मैं आपके साथ में पहले भी शेयर किया है मरून ने मरून कलर में ब्लैक कलर थोड़ा कम मिक्स होगा रैड कलर में ब्लैक थोड़ा जादा मिक्स करना होता है तो यह मैंने लिया है कलर और इसमें मैं मिक्स करूंगी ब्लैक कलर प्रेश को में पहल पाणी में भीज़ा लिया और ये देखे कितना ईच्छा कफी ब्राउन कलर बन गया है इसको अच्छे समिक्स करना है अप मैं यह देखा कर रहे होगा है और अब मैं और अब हैं, और प्रात की कहीं कि शुरू कर सकते हैं妳 आप चाहे तो इसका डबल कोट भी कर सकते हैं। मैं पहले एक कोट करूँगी और उसके बाद में देखुँझी कि अगर ये कोट भी कालेटया नहीं तो फिर डबल कोट भी कर दोऔ अब ले कर देखे अ पहाँ अगर अपना मन पसंद कोई भी खे तूज कर सकते हैं। और मैंने ब्राउन कलर यूज किया है आप अपनी इचा से अपना मन पसंद कोई भी कलर चूज कर सकते हैं क्या मैं दिखाई आङ hoping लुए हुएं होने के बाद में यह कुछ इस तरीकेसर पिख रए है और अभी में इसको सर्थे करके वाल पर हैंड करके तुर आपको दिखाती हैं है ॽे किस तरीकिसे लगेगा स्वानकी कि लिए देला एक ने शाया है और यह मनी प्लांट के मैंने छोटे-छोटे पॉट्स रखे हुए है और यह कुछ इस तरीके से दिख रहा है रात में इसके अंदर कैंडल भी हम जला सकते हैं तो आपको कैसा लगा यह डिया वाई मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा अगर अच्छा लगा है तो इसको ला